हालो पाइसेज, पाइसेज यानि मीन रासे, कैसे हैं आप सब, नमस्ते, मैं सुरेज होड स्वागत करती हूँ आपके अपने ट्रीपल एस हिंदी टैर उपर, तो आज हम आपके लिए लव रेडिंग करेंगे, जो 7 नुवंबर से 14 नुवंबर तक वीकली यानि सापताहिक र नुव लेडिंग है, यह सब पर रेजोनेट नहीं होती, तो जिसके साथ जितनी रेजोनेट होती है, प्लीज एक्षेप्ट कीजिए, बाकि एपने फ्रेंड्स के लिए, दोस्तों के लिए, और उके लिए पास कीजिए, तो चलिए चलते हैं, देख लेते हैं, और इसमें ह फ्यूचर कैसा रहने वाला है, तो चलिए चलते हैं, यह एक जनरल लेडिंग है, यह सब पर रेजोनेट नहीं होती, तो जिस पर जितनी रेजोनेट होती है, प्लीज एक्षेप्ट कीजिए, यह आपके पार्टनर आपके लिए क्या फिल कर रहे हैं, पासे और वो आपसे क हैं, दास्टार, आपके लिए आपके पार्टनर फिल कर रहे हैं, कि सब कुछ खतम हो गया है, कुछ बचा नहीं है, फिर भी आप हिम्मत नहीं हार रहे हैं, एक नई बिगनिंग नई बिगनिंग चाह रहे हैं, नई शुरुवात चाह रहे हैं, या वो सोच रहे हैं, कि इस रिस्ते को नए सिरेजे शुरू किया जाए इसमें मेडिटेशन की जाए हिलर से मिला जाए प्रेयर की जाए प्रार्थना की जाए और तभी इसके बाद ही इस रिस्ते के बारे में आगे सोचा जाए नई बिगनिंग नई शुरू आप के बारे में जल्द बाजिना की जाए पहले meditation की जाए और अगर ऐसा सब कुछ किया जाए, meditation करते हैं, किसी healer से मिलते हैं, किसी प्रयार्थना करते हैं, भगवान में आस्था लगाते हैं, तो हो सकता है कि रिस्ता आगे जाकर अच्छा हो सकता है, बढ़िया हो सकता है, ऐसा आपके partner आपके लिए फील कर रहे हैं, तो वो आप से चाहा रहे हैं, कि इस रिस्ते में आगे बढ़ने से पहले, नई beginning, नई शुरुआत से पहले, जो सब कुछ खतम हो गया है, जो कुछ बचा ही नहीं है इस रिस्ते में, तो future को bright बनाने के लिए, अपने रिस्ते को मजबूत बनाने के लिए, इसमें healing की जाए डीप वाली healing की जाए, तभी इस रिस्ते को golden बनाने के लिए, starring बनाने के लिए, वो सोच रहे हैं, इसके बारे में healing चाहते हैं तो आपके partner आपसे क्या चाहते हैं Pisces, आपके partner कहीं न कहीं चाहा रहे हैं, कि अगर आप इस रिस्ते में एक नई शुर्वाद चाहते हैं, एक beginning चाहते हैं, तो जो पिछे चला गया है, उसकी tension ना लें, उसको बार बार उसमें confusion ना create करें, आप sommelier जैसी problem ना बनाएं, वो इस रिस्ते से, इस परेशानी से, इस दुविदा से आप बाहर निकलें, तो ये nine of swords का card है, कि अगर आपने जितना इस रिस्ते को, अपने प्यार को, मुहबत को दिखा रहे हैं, कि इसमें बहुत परेशानिया हैं, बहुत दूरिया हैं, बहुत कठीनाया हैं, ये इतनी ऐसी position कर ली हैं, कि आप रात बर नीद भी नहीं ले पा रहे हैं, तो इससे वो चाहते हैं, कि आप इससे बाहर निकलें, इसको इतनी बड़ी बात ना बनाएं, इतने issues ना बनाएं, confusion पैदा ना करें, tension ना लें, और इससे बाहर निकलें, और deep healing के साथ, prayer meditation के साथ, इस रिस healing और meditation के बाद, prayer के बाद, इस रिस्ते को आगे बढ़ाने की कोशिश करें, ऐसा वो आप से चाहा रहे हैं, tonight of swords, तो आप अपने partner के लिए क्या feel कर रहे हैं, तो आप अपने partner के लिए feel कर रहे हैं, कि वो कहीं ना कहीं इस रिस्ते में जल्द बाजिग कर रहे हैं, अगर जल्द कोई जो परपोजल बार बार परपोजल के लिए बोल रहे हैं रिस्ते को आगे बढ़ाने के लिए बोल रहे हैं शुरुआत करने के लिए बोल रहे हैं तो इसमें जल्द बाजी नहीं करनी चाहिए ऐसा वो फिल करते हैं कि समय के साथ एक्षन लिया जाए, समय रहते एक्षन लिया जाए, लेकिन इसमें कोई जल्द बाजी ना की जाए, सोच समझ कर इसमें एक्षन लिया जाए, जोस में होसना खोया जाए, इसको सोच समझ कर आगे बढ़ाना चाहिए, सोच समझ कर इस रिस रिस्ते में शुरुआत है जो बिगनिंग है वो अच्छे तरीके से की जाए नहीं तो आगे जाकर फ्यूचर में जाकर ये रिस्ता खराब हो सकता है या दूरियां पैदा हो सकती है अगर जल्दबाजी की गई तो तो वो इसमें जल्दबाजी नहीं करना चाह रहे हैं वो सो चाहते हैं पैसिस आप अपने पार्टनर से चाहा रहे हैं कि इस रिस्ते को जकड़ा हुआ है बांदा हुआ है इसमें शिर्फ एक अट्रेक्शन है एक लथ है और आप कही ना कहीं चाहते हैं सोच रहे हैं कि हो सकता है कि इस रिस्ते में कोई तीसरा परसन हो तो आप कलियर कट चाहते हैं इसमें एक decision लेना चाहते हैं आप चाह रहें कि जो रिस्ता आगे नहीं चलने वाला है उस रिस्ते को या तो छोड़ दिया जाए या समय दिया जाए इस रिस्ते को बांधा ना जाए जबरदस्ती इस रिस्ते में ना फसा जाए आप इस रिस्ते से बाहर निकल के कोशिश कर रहे हैं इस रिष्टे में एक जो बोग बना हुआ है जो आट्रेक्शन बना हुआ है या फिर जिस कारण से भी इसमें दूरियां बने वह आट्रेक्शन है जो प्यार से जादा कोई smoking की लथ हो drinking कर रहा हो या फिर gambling वगएरा भी कर रहा हो या किसी third person से उसका हो सकता है कि attraction हो तो इस सबसे में ना बांदा जाए इससे बाहर निकलने की जुरूरत है decision लेने की जुरूरत है तब इस रिस्ते के बारे में आगे सोचना चाहिए या तो फिर इस रिस्ते को छोड़ देना चाहिए इसमें जल्द बाजी नहीं करनी चाहिए उसके बाद ही कोई action लेना decision के बाद है Queen of Cups तो इस रिस्ते का outcome क्या रहने वाला है अगर आप बैट कर बाते करते हैं decision लेते हैं प्यार भरी बाते हैं जो बीट गया उसको भुला कर अगर आप नई शुरुआत नई beginning कर सकते करते हैं एक deep feeling के साथ prayer के साथ और जो लोग already इस रिस्ते के बारे में जानते हैं तो उसके बारे में कागजाद वगेरा देखकर आपस में पता करके अगर आप इस रिस्ते को आगे बढ़ाते हैं तो ये रिस्ता आपके लिए अच्छा हो सकता है ये प्यार भरा रिस्ता हो सकता है ममता भरा रिस्ता हो सकता है लेकिन आपको share करने की जरूरत है आप दोनों को जो आप share नहीं कर रहे हैं एक दूसरे से छिपा रहे हैं उन बातों को खोलने की आपको इसमें जरूरत है तो आपका रिस्ता अगर ऐसा करते हैं तो आगे जा सकता है आज के लिए बस इतना ही फ्रेंड्स अगर आपको मेरी वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आती है तो प्लीज लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट्स करना बिल्कुल मत भूलिए क्योंकि इससे मोटिवेशन मिलता है, हेल्प मिलती है और अपना प्यारो राज सिर्वाद मुझे पर बनाए रखिए, फिर एक नई वीडियो के साथ मिलेंगे तब तक के लिए नमस्ते, थेंकियू सुमा